परिचय तरुन, क्या तुम जानते हो कि हमारा विद्यालई हमारे घर से कितना दूर है? मैं नहीं जानता, ये कितना दूर है? ये तीन दशमलव दो किलोमेटर दूर है ओ, तीन दशमलव दो किलोमेटर? तुम्हारा मतलब तीन किलोमेटर, ठीक है? नहीं तरुन, ये तीन किलोमेटर से ज्यादा है हम, मैं दशमलव दोन नहीं समझ पा रहा ये क्या है? मैं तुम्हें बताता हूँ तीन दशमलव दो, तीन और चार के बीच में पड़ता है और हम बिंदु के बाद इस संख्या को दशमलव संख्या कहते है वास्थव में ये पूर्ण संख्या एक भाग है बच्चों, इस पाठ में हम दशमलव के बारे में सीखेंगे सीखने के लिए साथ आए आउं सीखे दशमलव की अवधार्ना का वर्नन करना दैनिक जीवन में दशमलव के प्रयोग किलाब की चर्चा करना आवर्ती और सांथ दशमलव को परिभाशित करना अब परि में संख्याओं को पहचानना दशमलव क्या है? मूलत अह, दशमलव एक पूर्ण संख्या का भाग है भिन्न पांच पटादस को दशमलव पांच लिखा जा सकता है दशमलव बिन्दु को देख कर आप आसानी से एक दशमलव की पहचान कर सकते हैं दशमलव इकाई दशमलव को समझने के लिए पहले हमें स्थानियम मान को समझना होगा कलपना कीजिए कि हमारे पास एक आयत है जो एक पूर्ण संख्या का प्रतिनिधित्व करता है यदि हम इसे दस बराबर आयतों में बाड़ दें तो हमारे पास एक का दस भाग होगा या हम इसे दसवा भाग भी कह सकते हैं अब यदि हम उन आयतों को दस छोटे आयतों में बाड़ दें तो हमारे पास दस गुणा दस यानि एक का सो भाग होगा जोकि उसका सोवा भाग होगा अब यदि हम उन आयतों को दस छोटे आयतों में बाड़ दें तो हमारी पास दस गुणा सो यानि एक का हजार भाग होगा जो की उसका हजारवा भाग होगा अतह दसवा भाग, सौवा भाग और हजारवा भाग को दशमलव की एकाई कहते हैं दशमलव का स्थानिय मान दशमलव को लिखना काफी आसान है दशमलव बिंदू के दाई तरफ की संख्याएं दशमलव है उसका स्थानिय मान दसवा, सोवा, हजारवा इत्यादी है जबकि दशमलव बिंदू के बाई तरफ की संख्याएं एक पूर्ण संख्या होती है उसका स्थानिय मान एकाई, दहाई, सैकडा, हजार इत्यादी होता है इसलिए इस संख्या को हम 64 और 86 सौवा भाग पड़ेंगे दशमलव का सामान्य प्रयोग क्या आप जानते हैं कि एक रुप्या, सो रुपे का सौवा भाग है क्या ये मजीदार नहीं है हम दशमलव का उप्योग, मापन, वजन और तापमान के लिए भी कर सकते हैं इसलिए दशमलव बहुत ही महत्पून होता है दशमलव का जोड और खटाव पूर्ण संख्याओं की तरह ही दशमलव का जोड और खटाव भी आसान है इसके लिए आपको पहले दशमलव को एक सीध में लाना होगा देखाँ, ये आसान है दशमलव संख्याओं की तुलना करना भी आसान है जिस संख्या में दशमलव के अंग कम है उसके अंत में शून्य लगा कर दूसरे संख्या के अंगों को बराबर करके और आप ततकाल बता सकते हैं कि कौन सी संख्या बढ़ी है याद रखे, दशमलव अंगों के दाई तरफ शून्य बढ़ाने से उनका मान परिवर्तित नहीं होता आवर्ती दशमलव कुछ दशमलव कभी खत नहीं होते और उनके दाई तरफ अंग पढ़ते ही जाते हैं एक बटा तीन के भिन्ड की दशमलव संख्या देखिए तीन, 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 तीन से शुरू होकर ऐसे ही बिना खत्म हुए बढ़ता जाता है अतह इस तरह के दशमलव को आवर्ती दशमलव नाम दिया जाता है आप चाहें तो इसे तीन दसवे भाग या तीन सौवे भाग के बाद इसे रोग सकते हैं लेकिन आखरी अंग के आगे एक रेखा लगा देना ज्यादा उजित होगा इस रेखा से पता चलता है कि अंग आवर्ती है जो दशमलव समाप्थ हो जाते हैं उनहीं सांथ दशमलव कहते हैं अपरी में संख्याएं कुछ दशमलव अपरी में संख्या कहलाते हैं ये ना समाप्थ होते हैं ना ही आवर्ती होते हैं पाई इसका एक अच्छा उधारन है जो किसी वृत्त के परिधी और व्यास का अनुपाद होती है ये संख्या तीन दशमलव एक चार एक पांच नौ से शुरू होती है और बिना किसे आवर्ती या अन्य तरीके से अनन तक जारी रहती है हमने क्या चर्चा की? दशमलव एक पूर्ण संख्या का भाग होता है दशमलव बिन्दु के दाएं तरफ की संख्याएं दशमलव होती है और उनका स्थानी अमान दसवा भाग, सौवा भाग, हजारवा भाग इत्यादी होता है दशमलव बिंदु के बाई तरफ स्थेत संख्याएं पूर्ण संख्या होती है और उनका स्थानी अमान इकाई, दहाई, सैक्डा और हजार होता है दशमलव का प्रयोग प्रति दिन मुद्रा, वजन, तापमान और दूरी के मापन की बाचीत में होता है दशमलव को दशमलव बिंदु के एक सीध में रख कर जोड़ा या घटाया जा सकता है कुछ दशमलव जो ना आवर्ति होते हैं ना ही समाप्त होते हैं, उन्हें अपरिमय संख्या कहते हैं